हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चाहिए लारियन ग्लोरियों में और आज के सुड़ों में हम आप लोगों को बताएंगे एलिगेसंड मिस्टर के बारे में तो दोस्तों अगर आपको योडियों पसंद आएगी तो प्लीज इस वडू करिएगा लाइक अ है अलीगेसंड मिस्टर के बारे में जब किसी दो यह दोस्तों अधिक प्राथ होता है अगर आइंग इसको मिलादी नो रही तो जो हमारा नुझार बनता है उसको और क्या कहते हैं एलिगेशन कहते हैं भी दोस्तों मैं लीजिए यह कॉंटेनर है और इसमें क्या है पानी ह पानी का रेशिआ कितना है थ्री है यह बहुत इस नहीं है इसका रीस कितना है तो माली जी जै कि यह का अनुछ इसमालीजे की दूध है और इस पॉर है तूर दूस्तो अब इन तीनों का में मिला देने से मालीजिये दूद, चीनी और पानी बन गया तो दोस्तो आद देखिए जब में दिनों को प्रस करेंगे तो कितना आएगा तो यहां पुद देंगे नाइन तो दोस्तो इसो नाइन है इन तीनों का टूटल आया है अगर मालीजिये आपसे पूछे कि इन तीनों में पानी की मांत्रा कितनी है तो आई हम आपको इसे एक और एक्जाम पड़ेकर समझाते हैं किलो कि माली जी यह एक बॉक्स है है कि कर से फाइफश्क संके है एक देखिये हमें दो खानों को शूल लिया हिसके चूल को उभ लिखेंगए अब टूटल कितने खाने है क्तूल फाई यहांब पर उप्र मुट काल। तो जिस चाव से हमने इसको निकाला तो जिसी तरह से खthese स्वक इसको भी निकालेंगे तो सिसके छूट जरम इतना है, नहीं है, तो 9 को में आप डिक देंगे, अब इसमें पानी का रिस्यों के ताह 3 है, तो यहां फ्राम, 3 डिक देंगे, means, कि इस तीनों में पानी की मांत्रा 3 upon 9 है, अब पानी कि चेका पूझदे, कि इन तीनों में चीनी की मांत्रा कितनी है, तब आजाएगा 2 upon 9 क्योंकि टूटल किता है 9 है और चीनी का जो इसी वह वो 2 है अब इसमें दूद का पूर्ज दे तब 4 upon 9 हो जाएगा में इसके इन तीनों में दूद की मांद्रा 4 upon 9 है तो दस्तों आद देखिए हमाला यह तीनों आ गया आये देखते हैं अपना फर्स्ट कोशन 25 रुपी केजी के वस्तू में 20 रुपी केजी के वस्तू को किस अनुपात में मिलाकर बेचा जाए कि मिस्टर करें मूल्य 22 रुपी केजी हो जाए दोस्तों माली जीए यह एक वस्तू है इसमें 25 रुपी केजी के वस्तू है और यह दोनों को किस अनुपात में हम मिलाएं कि सोयों 22 रुपी केजी हो जाए तो जो 22 रुपी होगा उसको कहां पर लिखेंगे बीच पर लिखेंगे कहां पर लिखेंगे, बीच में लिखेंगे, तो इसको सॉल करने के लिए सबसे पहले हम बड़ी संख्या में से चोटी संख्या को माइनस करेंगे, और माइनस करने के जितना आएगा उसको कहां पर लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे, तो 22 और 20 में से बड़ी संख्या कौन सी और जितना आएगा उसको हम यहां पर दिखेंगे तो 25 और 22 मेंसे बढ़ी संध्या कौन सी है 25 है तो 25 मेंसे 22 माइनस करेंगे तब कितना आएगा 3 तो यहां पर हम लिख देंगे 3 तो दौस्तों अब यह माइनस करेंटी पर जो आता है नीचे इसी को हम कहते हैं quantity ratio तो दौस्तो कि 20 रुपी वाली वस्तु को 3 kg और 25 रुपी वाली वस्तु को 2 kg मिला देंगे तो यह हमारा एक न्यूप मिक्चर बन जाएगा तो दौस्तों अब यहां पर क्या है 2 ratio 3 है तो जो 2 ratio 3 होगा यह हमारा आंसर होगा means कि वस्तु को 2 ratio 3 के लुपात में मिलाकर बेचा जाए कि मिस आंसर तो निकाल लिया अब हम यह कैसे चिक करेंगे कि जो हमारा आंसर है जो सही है या फिर गलत है दोस्तों इसे भी पहचाने का एक तरीका होता है वह होता है कि पहले तो हम 25 और 2 इसका मिल्टिप्लाई कर देंगे 25 तू जा 50 तो यहां पर हम निक देंगे 50 और देखिए ह तो 23 चा 60 तो यहां पर अपर निक देंगे 60 आप अगर हम इन दों नेको प्रस करेंगे तब कितना आएगा 110 आएगा तो जस्तों अब यह जो 110 होगा इसमें क्या करेंगे? डिवाइद करेंगे किसका डिवाइद करेंगे? यह जो हमारे रेसियो है तू रेसियो ठीव इसको जो हम प्रस करेंगे तो कितना आएगा 5 आएगा तो जब 5 होगा इस से हम 110 को डिवाइट कर देंगे तो आएए डिवाइट करते हैं तो 5 2 is the 10 अब मैनस कर देंगे कितना जाएगा 1 अब 0 को दा देंगे तो 10 हो गया तो 5 2 जा 10 तो यहां पर निल देंगे 10 तो दोसको देखिए आ गया 22 तो यहाँ पर क्या है 22 है इसका मतलब कि हमारा अंसर करेक्ट है सही है अगर यहीं पर हमार कोई दूसरा नमर आ जाता इसका मतलब कि हमारा अंसर जो है वो रॉंग है आई देखते हैं अपना एक और कोशन माली जी यह है कि एक वस्तूफ 10 रूपी परती केजी की है और एक वस्तूफ 16 रूपी परती केजी की है बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे और माइनस करने पर जितना आएगा उसको हम यहां पर लिख देंगे तो 16 में से 12 माइनस करेंगे तब कितना आएगा 4 रेसी हो अब इसमें भी हम बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे तो 12 में से 10 माइनस करेंगे तब कितना आएगा 2 यहां परम लिक्तेंगे 2 तो दोस्तो अगर यह कट्था है तो इसको काट देंगे अगर नहीं कट्था है तो यह हमारा आश्ये से कट्nev दोस्तो यह कटेगा किसे कटेगा 2 से कटेगा तो आइए काट देते हैं तो तो जब को तू बन जा तू तो कितना गया तू रेसियो बना गया में इसके 16 रुपए वाली वस्तू को 1 kg और 10 रुपी वाली वस्तू को 2 kg मिला देंगे तो यह हमारा एक न्यू बिक्चर को जाएगा तो जो तू रेसियो वाल है यह होगा हमारा आंसर आइए जो हमारा आंसर इसको चेक कर लेते हैं कि यह करेक्थ है या फिर रॉंग है तो दोस्तों 10 को में करेंगे तो कितना हो जाएगा 20 और 16 को में करेंगे तब कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा 16 हो जाएगा 16 हो जाएगा 16 तो जब हम 16 प्लस 20 करेंगे तब कितना हो ज तो जो 36 होगा अब इसका हम डिवाइट कर देंगे इन दोनों को प्लस करें तो कितना आजाएगा 3 याज आएगा तो जो 3 होगा उससे हम 36 को डिवाइट कर देंगे तो 3 बन जा 3 मैंस करेंगे तो 0 आएगा अब 6 को उतार देंगे तो 3 2 जा 6 फिर वाइट करेंगे तो 0 गया जाएगा तो देखिए यहां पुड़ा गया 12 तो यहां पर क्या है 12 है इसका मतलब कि जो हमारा अंसर है वो करेक्ट है सही है आई देखते हैं अपना थर्ड कोस्टन दोधर पानी किस अनुकात में मिला जाए कि मिस्टर को क्रेम मुले पर बेशने से 20 परशन का लाव हो दोस्तों यहां पर दिया हुआ है 20 परसेंट तो इसके यहां पर हम लिख देंगे 20 अपॉन क्यों करेंगे क्योंकि जो परसेंटेज हुता है इसको मेंडिक पर ही निकालते हैं इसलिए हम अपॉन करेंगे तो कितना आएगा तो यहां पर आजाएगा वन अपॉन फाइफ दोस्तों अब जो नीचे की वेल्यू होती है इसको हम पहले लिखते हैं मेंस यहां पर हो पानी लिटर होगा तबी मिस्वड को क्रेंबूले पर बेशने से 20 परसेंट को लाव होगा दोस्तों यहां पर क्या दिया हो है 20 परसेंट का लावो अगर इसी के जगा पर देदेता 25 परसेंट का लावो तब कैसे सब्सक्राइब करते विल्कुल इसी तरह से 25 अपॉन हंड अब देखिए डिवाइट करेंगे जो कितना आएगा 25 फोर जा हंड्राइट तो यहां परा जाएगा वन अपॉन फोर अब जो नीचे की वैल लिए इसको पहले लिखेंगे मेंस यहां पर हो जाएगा फूर इसकी ओपन यह होगा हमारा आंसर दोस्तों अगर यह दोस्त को आप आसानी से सब्सक्राइब कर सकते हैं आए देखते हैं अपना फिफ्ट को सैंट एक व्यापारी के पास फाइफ कुंटेल जीनी थी इसमें उसने कुछ चीनी 7% पर तथा कुछ चीनी 17% पर बेची सारी चीनी पर उसे कुल 11% का लाव हुआ तो 17% पर कितने चीनी चीनी के लिए सबसे पहला हम क्या करेंगे कि देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि कुछ चीनी 7% पर बेचा तो यह परसंट होगा इसको में हम पर लिख लेंगे और कुछ चीमी 17 परसंट लाब दीचा तो 17 परसंट को हम यहां पर लिख लेंगे तो दोस्तों अब सारी चीमी पर उसको 11 परसंट का लाब वद वहां तो जो 11% होगा उसको हम भी इच में लिख देंगे. अब हम क्या करेंगे? कि बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे. अब 17 में से हम 11 मैनस करेंगे. तब कितना आएगा? 6. तो यहाँ प्राम लिख देंगे? 6. अब इसमें भी हम बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे. तो 11 में से 7 मैनस करेंगे. तब कितना आएगा? 4. तो यहाँ प्राम लिख देंगे? 4. तो कितना आगया? 6 देश्यो 4. दो दस्तो. अब यह 6 देश्यो 4 है. यह तो आगया. लेकिन हमको अपने कोशन में पूछा हुआ है. कि तो 78 परसंट लाब पर कितनी चीनी बेचा? दोस्तो इसके लिए हम क्या करेंगे? कि देखिए. जो वैपारी है. उसके पास टोटल कितनी चीनी है? 5 कुंटल चीनी है. दोस्तो 5 कुंटल का मतलब होता है 500 के सी. तो यहाँ पर हम लिप देंगे 500. मैं टीप्लाई ही. अब दीखिए दोस्तो 78 परसंट का जो रिस्यो है. वो कितना है? 2 है. तो यहाँ पर हम मैं टीप्लाई 2. अब हम कितना कर देंगे? 5. अब हम 5 क्यों करेंगे? क्योंकि 3 प्रस 2 कितना हो जाएगा 5? इसलिए आपर हम 5 लिख देंगे. अब हम इसको सॉल्फ कर देंगे. तो 5 वन जब 5 और 2 0 है इसको मुतार देंगे. तो 100 का मिल्टिप्लाई 2 में करेंगे. चब कितना हैगा? 200. 200 केजी. यही होगा हमारा आंसर. दोस्तों, 200 केजी का मतलब 2 कुंटल. तो 17 परसंट लाब पर 2 कुंटल चीनी उसने बेचा. तो दोस्तों, अब देखिए. यहाँ पर क्या दिया हुआ है? कि 17 परसंट लाब पर चीनी कितना बेचा. अब इसी के जगए पर दिया होता, कि 7 परसंट लाब पर उसने चीनी कितना बेचा. तो हम कैसे निकालते? जिस तरह से हमने इसको निकाला था. अब देखिए. तोटल उसके पास चीनी कितनी है? 5 कुंटल. तो यहाँ पर मिख देंगे 500. मल्टिप्लाइब अब जो 7 परसंट है इसका इसको कितना है? 3 तो मल्टिप्लाइब 3 अपन 5. अब इसको नुसाल्ट कर देंगे. तो 5 पंजा 5, 2 0 है. इसको उतर देंगे. 100 का मल्टिप्लाइब 3 में करेंगे तो कितना आएगा? 300. तो यहाँ पर मिख देंगे 300 केजी. यह यहाँ आँगा हमोरा? आंसर मिली इस कि उसने 7 परसंट लाग पर 3 कुम्टल चीनी बेची. तो दोस्तों अगर आपको ये उडियो पसंद आई होगी तो प्लीज जिर्ट करिएगा लाइक. अगर जिर्ट करिएगा सब्स्ट्राइब और बिन आपको जिर्ट करिएगा जिससाब को मेरी आदेख नएए वीडियो को नाटिफिकेशन सबसे पहला आप तक पहुच सके. तो दोस्ता मिलते हैं आपने अगरे उडियो में तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जैन जै भारत.